नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil services platform में। तो आज हम लोग बात करेंगे एक, एक नोटिफिकेशन के बारे में जो कि अभी कुछ दिन पहले ही आया हुआ है jharkhand में, जो कि jharkhand_high_court के द्वारा दिया गया है और इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है असिस्टेंट या क्लर्क का, आपके सिविल कोर्ट, आपके जितने भी jharkhand में सारे सिविल कोर्ट है उसमें। तो ये अच्छी खासी वैकेंसी आई है जो, जो कि टोटल 410 पोस्ट के लिए है, जिसमें कि जनरल का आप देख सकते हैं 130 वैकेंसी है, एससी के लिए 58 है, एसटी के लिए 143 है, बीसी वन के लिए 38 वैकेंसी है, बीसी टू के लिए 14 है और ईडब्ल्यूएस के लिए 27 है। ठीक है, तो इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, ठीक है, और आपके पास एक जो कंप्यूटर डिग्री है वो होना चाहिए कि आपको कंप्यूटर का अच्छा खासा ज्ञान है। और इसका जो फॉर्म भराने का जो स्टार्टिंग डेट है वो आपका 10 अप्रैल से है और ये लास्ट डेट है आपका 9 मई तक। ठीक है, और आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो पे मैट्रिक्स है वो लेवल 4 का है, that is 25,500 से 81,100, जो कि आपको स्टार्टिंग सैलरी आपका इसमें लगभग 38 से लेकर के 40,000 तक का होगा। ठीक है, ये था। मोर इम्पॉर्टेंटली हम लोग को इसमें बात करना है कि आ, इसका सिलेबस क्या है और हम लोग कैसे इसको अप्रोच कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसका सिलेबस दिया हुआ है। तो देखिए इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है ये 3 चरण में होगा, that is written test जो कि आपका प्रीलिम्स कम मेंस है इसमें, मतलब एक ही एग्ज़ाम है, ना कि ऐसा कि प्रीलिम्स है या फिर उसके बाद मेंस है। बस यहाँ पे एक रिटन टेस्ट है जो कि टोटल आपका 90 मार्क्स का होगा। इसमें क्या है ना कि आपका 80 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव है, और बाकी 10 क्वेश्चन मतलब 10 मार्क्स के जो होंगे वो आपके ऐसे हैं। ठीक है, तो टोटल कितना है तो वो 90 मार्क्स का टोटल पेपर होगा। तो इसको भी डिवाइड कर दिया गया है। तो डिवाइड कैसे किया गया है, तो सबसे पहले जनरल इंग्लिश का पेपर है जिसमें आपका इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन है, फिर ग्रामर है और फिर वर्ड पावर है। ठीक है, तो इसमें क्या है कि जो आ, एक और चीज़ बचता है वो इंग्लिश एसे राइटिंग जो कि 10 नंबर का है। तो इसमें आप लोग को फोकस करना है कॉम्प्रीहेंशन पे, ग्रामर पे और वोकैब पे, ठीक है, और एसे राइटिंग पे। फिर दूसरा आपका सेक्शन आ जाता है जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें 30 मार्क्स है। ठीक है, पर जो बच्चे jssc या फिर jharkhand jpsc का प्रिपरेशन कर रहे थे या और बाकी स्टेट मतलब एसएससी के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे थे, उनके लिए केक वॉक होगा कि वो जनरल नॉलेज अच्छे से कर लें।
फिर आपका आता है ग्रुप थ्री, जो कि है न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग टेस्ट। इसमें पंद्रह क्वेश्चन आपके मैथ से होंगे, पंद्रह क्वेश्चन आपके रीजनिंग से होंगे, ठीक है। तो टोटल करके आपका यहाँ नब्बे क्वेश्चन होगा। फिर क्या है कि ये जब एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा आपका तो फिर आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा, जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर आपको पाँच मिनट का टाइम देगा, ठीक है। और उसमें आपको सौ वर्ड टाइप करना है at the rate of twenty words per minute, ठीक है। मतलब आपको एक मिनट में बीस वर्ड टाइप करना है। उसके बाद आपका इंटरव्यू आता है। इंटरव्यू सब कोई देता है, जो ये रिटन टेस्ट पास कर लिया वो इंटरव्यू देगा, ठीक है, क्योंकि जो ये कंप्यूटर स्किल टेस्ट है वो क्वालिफाइंग ही होता है। फिर जो इंटरव्यू होगा वो पंद्रह मार्क्स का होगा और इसमें इसमें जो क्वालिफाइंग मार्क्स है यह पाँच। आप याद रखिएगा कि अगर आप क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं इंटरव्यू में तो आपको फेल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इंटरव्यू या फिर कंप्यूटर स्किल टेस्ट, कोई भी जो जो भी एग्ज़ाम है इसमें, जो भी फेज़ एग्ज़ाम का, आपको सारे एग्ज़ाम में क्वालिफाई करना है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे इंटरव्यू में फोर पॉइंट फाइव दे दिया जाता है तो आप याद रखिए कि आपका रिज़ल्ट वहाँ नहीं बनेगा। ऐसा अभी हाल में ही Patna High Court के एग्ज़ाम में हुआ है, ठीक है। तो कंप्यूटर स्किल टेस्ट आप देख लीजिए कि यहाँ पे क्या है कि आपको एक पैसेज दिया जाएगा जिसमें आपको उसको टाइप करना है और उसके बाद तो आपका इंटरव्यू है। इंटरव्यू में भी ज़्यादा कुछ नहीं, बस आपके जितने आर्टिकल्स है पॉलिटी, आपको पॉलिटी बढ़िया करना होता है उसमें, ठीक है। फिर आपको खुद के बारे में जानना है, ठीक है, आपको सेल्फ को प्रिपेयर करना है और थर्डली आपको करंट अफेयर को प्रिपेयर करना होता है इंटरव्यू के लिए। तो ये बात की बात है, ये जब होगा तब हम आपको बता देंगे। अभी हम लोग फ़िलहाल फोकस करना है हम लोग को रिटन टेस्ट पे। तो इसके लिए हम एक प्रोग्राम लॉन्च किए हैं, ठीक है, जो कि एक टेस्ट सीरीज़ है और इसमें क्या है कि आपको टोटल दस टेस्ट दिए जाएंगे। एक मिनट में आपको वो दिखा देती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक jharkhand high court और jharkhand civil court का दोनों का ये टेस्ट सीरीज़ है, जिसमें कि आपको तीस मार्क्स का जनरल इंग्लिश जैसा बताया गया था, जनरल नॉलेज तीस मार्क्स के, और रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी मतलब रीजनिंग और मैथ्स ये आपका तीस मार्क्स का है। टोटल नब्बे मार्क्स का एग्ज़ाम मतलब ये टेस्ट होगा। टोटल इसमें आपको दस टेस्ट मिलेंगे, ठीक है, जिसमें कि आपका यहाँ पे स्केड्यूल दिया गया है कि कैसे कैसे करके टेस्ट होगा और ये स्टार्ट होगा आपके बीस अप्रैल से, ठीक है। और इसमें जो ऐसे होगा ना उसको प्रॉपरली इवेलुएट किया जाएगा, ठीक है। और इसमें वीकली टारगेट्स हम लोग देंगे, ठीक है, जिसमें कि वो क्या है वो जनरल नॉलेज को कवर किया जाएगा प्रॉपरली और प्रॉपर strategy बताया जाएगा। उन लोगों के बारे में से भी आपको बताया जाएगा जो अभी हाल में Patna High Court ASO का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें क्वालिफाई किए हुए हैं, ठीक है। आप यहाँ मेरे बारे में देख सकते हैं, थोड़े मेरे जो भी क्वालिफिकेशंस हैं, ठीक है।
ये तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड है, और अभी तो रामनवमी का ऑफर चल रहा है कि आपको ये टू नाइन्टी नाइन में मिल रहा है, ऐसे इसका जो नॉर्मल फ़ीस है ये फोर नाइन्टी नाइन है, ठीक है। तो अगर आप लोग बहुत मतलब अगर आप लोग अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं और चाहते हैं कि सिविल कोर्ट में जाने का या फिर हाई कोर्ट में जाने का, जो कि बहुत ही प्रेस्टीजियस जॉब होता है, बहुत ही रॉयल जॉब होता है, आपको बिल्कुल अलग करके रखा जाता है इन द सेंस कि आ, कोई आप पे आके दबदबाव नहीं कर सकता कि आप मेरा काम कर दीजिए, ये वो कुछ भी वैसा नहीं होता, ठीक है। आपके हाथ में जुडिशियल मतलब आप एक जुडिशियरी के पार्ट होते हैं, तो you are having much more privilege than other officers, okay. So आप लोग इस जॉब के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। इसका लास्ट डेट नौ मई है। आप लोग कृपा करके मतलब प्लीज़ अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इस फॉर्म पे ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि अगर आपका ये जॉब हो जाता है तो बहुत एक सिक्योरिटी मिल जाएगा। और ये jharkhand high court civil court का जॉब है तो डायरेक्ट ये जुडिशियरी ही ले रहा है, इसमें स्टेट गवर्नमेंट या किसी का इंटरफेरेंस उतना नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि एग्ज़ाम कैंसिल हो जाते हैं, पेपर लीक हो जाता है, ऐसा कुछ इसमें मैटर नहीं आएगा। तो आप लोग प्रिपेयर करते रहिए। Thank you so much.